Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ANTITUSSIVES DRUGS के बारे में। एंटीटसिव्स मतलब कि ऐसे क्लास के मेडिकेशन के जिनको COUGH CENTRE SUPPRESSANTS DRUGS भी कहा जाता है, और सिंपली हम समझे तो ड्रग्स फॉर ए कफ, ऐसे मेडिकेशंस की जो कफ के ट्रीटमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं। तो हम सीख रहे हैं अलग-अलग मेडिसिन्स की जो रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर असर कर रही है। तो इसके पहले के लेक्चर्स में हमने एक्सपेक्टोरेंट्स के बारे में सीखा था, म्यूकोलाइटिक्स के बारे में सीखा था, फिर drug acting on bronchial asthma कि ब्रोंकियल अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर हम कौन से मेडिसिन्स यूज़ करते हैं। उसके अलावा हमने एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स के बारे में सीखा था, सीओपीडी के अंदर कौन से मेडिसिन्स यूज़ होते हैं उसके बारे में भी हमने डिटेल में सीखा था। तो आज का जो हमारा टॉपिक है drug acting on respiratory system के अंदर ANTITUSSIVES DRUGS, तो सीखते हैं उनकी detail pharmacology in this lecture और जानते हैं उनके बेसिक यूज़ के बारे में, उनके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, कॉन्ट्राइंडिकेशन, और मेनली हमें सीखना है कि ये मेडिकेशंस अपना किस तरह से काम करती है, मतलब कि उनके pharmacological action and mechanism of action के बारे में हमें सीखना है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन कि जो गूगल प्ले स्टोर पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपके पास आईफोन है तो एप्पल आईफोन ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए ANTITUSSIVES DRUGS के बारे में। तो ANTITUSSIVES DRUGS के सबसे पहले आप डेफिनेशन समझिए। तो antitussives are especially of a drug use to prevent और रिलीफ ए कफ, मतलब कि ये ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जो हम यूज़ करते हैं कफ को प्रिवेंट करने के लिए और साथों साथ कफ को आपकी बॉडी में से रिलीव करने वाले का भी ये काम करती है। तो उनके दो काम यहाँ पे हो गए, एक तो प्रिवेंट भी करती है और साथ ही साथ हमारे बॉडी से कफ को रिलीफ करवाने का भी काम करती है कि कफ रिलीफ के तौर पे भी काम करेगी और कफ को प्रिवेंट करने का भी ये मेडिकेशंस काम करते हैं कि चाहे आपके नज़ल कैविटी के अंदर कफ प्रोड्यूस होके जमा हो गया है, फेरिंग्स के अंदर, लैरिंग्स का जो पोर्शन है, या फिर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर ट्रैकिया है, प्राइमरी ब्रोंकाई, लंग्स, तो चाहे आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है या फिर आपका लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक है, जहाँ पे भी कफ जो है वो जमा हुआ है उसको रिलीव करवाने का भी काम करेगी और साथ ही साथ उसका प्रोडक्शन भी कम करवाएगी, मतलब कि उसको प्रिवेंट करवाएगी प्रोड्यूस होने से। तो ये मेडिसिन्स को हम फार्माकोलॉजी के टर्म्स में कहते हैं ANTITUSSIVES DRUGS. तो यहाँ पे जो वर्ड है टसिव, टसिव का मतलब होता है रिलेटिंग टू द कफिंग, कि जो आपको खांसी आती है, कफिंग आप जो करते हैं, तो टसिव का मतलब होता है कफिंग और उसका एंटीडॉट्स मतलब कि ऐसे मेडिसिन्स की जो टसिव को रोकते हैं, कफ को स्टॉप करने का काम करवाएगी, उसको प्रिवेंट करवाने का काम कराएगी और कफ को, कफ में से आपको रिलीफ देगी। तो ये तीन काम करने वाले जो मेडिकेशन से उनको हम कहेंगे टसिव में से ANTITUSSIVE. तो ये है मेन आपका कॉन्सेप्ट ये लेक्चर का कि ये लेक्चर में आप प्राइमरी क्या सीखने वाले हैं, तो ANTITUSSIVES DRUGS के बारे में सीखेंगे। तो एंटीटसिव्स मतलब कि ऐसे क्लास के मेडिकेशन कि जो कफ है उसको स्टॉप करेगी, उसको प्रिवेंट करवाएगी और उसमें से आपको परमानेंटली रिलीफ करने का काम करवाएगी कि जो कफ एक्सेसिव प्रोड्यूस हो रहा है आपके बॉडी के अंदर और साथ में ये जो हम रेस्पिरेटरी ट्रैक हो देख रहे हैं उसके अंदर वो कफ क्या होता है, जमा हो जाता है कि जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक हो आपका या फिर यहाँ पे जो हम लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक देख रहे हैं, तो यहाँ पे ये जो कफ है वो जमा होता जाता है। और कंडीशन ख़राब तब होती है कि जब ये कफ आपके लंग्स के अंदर एक्सेसिव जमा हो जाता है। लंग्स और उसके जो मेन पोर्शन है कि लाइक प्राइमरी ब्रोंकाई है, ब्रोंकाई है, ब्रोंकियोल से, वहाँ पे जब एक्सेसिव जमा हो जाता है तो काफ़ी आगे जाके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड जो अलग-अलग डिसीज़ होती है उसमें जो एक सिम्टम्स हम देखते हैं कि वहाँ पे ब्लॉकेज होता है, एयरवे का पास होना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, कंजेशन हो जाता है। तो वहाँ पे मेन एक ही चीज़ होती है कि जो म्यूकस प्रोड्यूस होता है वो म्यूकस एक्सेसिव प्रोड्यूस होता है और वो म्यूकस आपके ये रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जमा हो जाता है, तो उसको आपकी बॉडी में से बाहर निकलना काफ़ी ज़रूरी है। तो साथ में बाहर निकालने के साथ ही साथ समझो कि उसका प्रोडक्शन भी हम कम करवाए तो इलाज जो है वो काफ़ी आसानी से हो जाएगा। तो antitussives are a class of medications used to treat cold and coughing and relieve a cough from our body. तो कफ को आपकी बॉडी में से रिलीव करवाने का काम करेगी और साथों साथ उसका जो दूसरा एक काम है कि कफ को प्रोड्यूस होने से ही ये रोकती है। तो they help to relieve the excess mucus from upper and lower respiratory tract. तो इसका जो मेन काम है कि हेल्प करेगी रिलीव करवाने में एक्सेस म्यूकस, कि चाहे वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर है या फिर ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर है, कहीं से भी ये उसको आपकी बॉडी में से रिलीव भी करवाएगी और साथों साथ उसका प्रोडक्शन भी ये स्टॉप करवाएगी। तो यहाँ पे एक जो मेन कॉन्सेप्ट जो समझना है वो आप अच्छे से समझिए कि म्यूकस जो हमारे बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ब्रोंकियल ट्यूब देख सकते हैं कि जो हमारे लंग्स तक जो है वो एयर पहुँचाने का काम करते हैं कि जो भी हम ब्रीथिंग करते हैं तो जो एयर वगैरह होती है वो ब्रोंकियल ट्यूब्स में से पास होके हमारे लंग्स के एंड तक पहुंचती है। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि ये वाला जो पोर्शन आप देख सकते हैं कि जो वाइट कलर का है वो है म्यूकस। अब ये म्यूकस की समझो कि मात्रा आपकी बॉडी के अंदर बढ़ती जाती है तो क्या होगा, ये म्यूकस की जो अभी आप देख सकते हैं कि ये नीचे की ओर है वो धीरे धीरे ऊपर की ओर भी बढ़ता जाएगा और ये ब्रोंकियल ट्यूब्स को धीरे धीरे क्या करेगी, ब्लॉक करने का काम करेगी। साथों साथ क्या होगा, ये म्यूकस की जो विस्कोसिटी है वो भी बढ़ती जाएगी, जिसके कारण ये काफ़ी थिक हो जाएगा। कि म्यूकस जब पतला होता है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आसानी से आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में से बाहर निकल जाता है। बट समझो कि उसकी विस्कोसिटी भी बढ़ गई और साथों साथ वो स्टिकी हो गया और ठीक हो गया। कि पहले क्या होता था, काफ़ी थीन था और नॉन स्टिकी था, बट आगे जाके क्या होता है, इससे रिवर्स कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि आपका ये जो म्यूकस है वो काफ़ी ठीक हो जाता है और स्टिकी हो जाता है। और स्टिकी होने के कारण जो प्रॉब्लम क्रिएट होता है वो ये है कि उसको आसानी से आप बाहर नहीं निकाल सकते।
प्रॉपर मेडिकेशंस लेने के बाद ही ये म्यूकस आपकी बॉडी में से बाहर निकलेगा। तो अब कॉम्प्लिकेशंस क्या होंगे वो समझिए कि म्यूकस थिक भी हो गया है, मतलब कि उसकी विस्कोसिटी जो है वो इंक्रीज हो गई है। विस्कस होने के कारण उसकी जो मूवमेंट है वो भी काफ़ी स्टॉप हो जाती है, काफ़ी थिक हो चुका है अब वो। तो आगे जाके ये क्या करता है, आपकी ये जो ब्रोंकियल ट्यूब है उसको नैरो करेगा और वहाँ पे कंजेशन भी कर सकता है। तो it may build up in your lungs and throat and causing congestion in lungs and throat, कि अब ये म्यूकस एक्सेसिव बढ़ता जाएगा, साथ ही वो थिक भी है और स्टिकी भी है, जिसके कारण सबसे पहला जो कॉम्प्लिकेशन वो प्रोड्यूस करता है that is congestion in lungs and throat. आपके लंग्स के अंदर और आपके थ्रॉट के अंदर वो कंजेशन कर देता है, ब्लॉक करता है कि जैसे ट्रैफिक जाम जो हो जाता है तो कैसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है, सेम लाइक that यहाँ पे भी होता है, जिसके कारण अच्छे से एयर जो है वो हमारे थ्रॉट के थ्रू लंग्स तक नहीं पहुँच पाती। फिर ये जो कंजेशन हो जाता है जिसके कारण आपको ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है। तीसरा प्रोड्यूस ये होता है कि डिफ़िकल्टी इन स्वेलोइंग, आपको स्वेलो करने में डिफ़िकल्टी होगा because throat को भी ये धीरे धीरे क्या करता है, ब्लॉक करता है, नैरो कर देता है। और जब लंग्स के अंदर ये काफ़ी अमाउंट में जमा होकर वहाँ पे कंजेशन करता है तो आपको चेस्ट के अंदर काफ़ी टाइटनेस जैसा फील होता है। एंड अब ये समझो कि आगे जाके वहाँ पे परमानेंटली स्टोर हो जाता है तो आपके लंग्स को डैमेज कर देता है और समझो कि लंग्स आपके डैमेज हो जाते हैं एक्सेसिव कफ के कारण, तो पर्सन की आगे जाके डेथ भी हो सकती है। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस प्रोड्यूस ना हो, इसलिए प्रॉपर ऐसी कंडीशन का इलाज करने के लिए ये मेडिकेशंस को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो मेनली ANTITUSSIVES का काम ही ये है कि आपके बॉडी में से कफ जो होता है कि जो एक्सेसिव म्यूकस प्रोड्यूस होना और ये म्यूकस को आपकी बॉडी में से बाहर निकलना और साथों साथ उसका प्रोडक्शन इनहिबिट करवाने का ये काम करती है। कि कफ या फिर जो हम कफिंग कहते हैं कि जो आपको खांसी आती है, तो खांसी के द्वारा क्या होता है कि हम हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और उसमें भी जो थ्रॉट होता है उसको क्लियर कर दे कि वहाँ पे कुछ भी पार्टिकल फंसे हैं, कोई कचरा वगैरह है, तो जितने भी ये फॉरेन इरिटेंट्स होते हैं वो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में से हम बाहर निकाल देते हैं कफिंग के थ्रू। बट जब वहाँ पे एक्सेसिव म्यूकस जमा हो जाता है और उसकी विस्कोसिटी भी बढ़ जाती है और वो ठीक हो जाता है, तो इस तरह से ये एक्सेस म्यूकस हमारे ब्रोंकियोल्स एज वेल एज जो एयर सेक्स जो हम कहते हैं लंग्स के अंदर जो होते हैं वहाँ पे ये जमा हो जाता है। तो ब्रोंकियोल्स का फिर आगे जाके वो इन्फ्लेमेशन करवा सकता है, वहाँ पे ये एक्सेसिव जमा होके समझो कि वहीं पे रहता है, तो आपका ये जो रेस्पिरेटरी ट्रैक का जो पाथवे है उसको कर देगा नैरो। तो ये पाथवे नैरो होगा और साथों साथ ये एक्सेस म्यूकस यहाँ एयर सेक्स के अंदर फंस जाता है, जिसके कारण डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग के अंदर। तो ज़रूरी है इसको आपकी बॉडी में से बाहर निकलना और उसका प्रोडक्शन भी कम करवाना। तो आप अब समझिए ANTITUSSIVES के बारे में। तो ANTITUSSIVES कि जो आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर अपनी असर छोड़ते हैं and they raise the threshold of cough centre और act peripherally in the respiratory tract to reduce tussle impulses और बोथ ऑफ this action. कि जो टसल इम्पल्सिस को रिड्यूस करने का मतलब कि टसल इम्पल्सिस क्या करते हैं, आपके बॉडी के अंदर जो कफ प्रोड्यूस होता है, म्यूकस प्रोड्यूस होता है, उसके लिए ये टसल इम्पल्सिस प्रो का रिलीज होना काफ़ी ज़रूरी है। तो ये इम्पल्सिस आगे जाके मैसेज पहुंचाते हैं आपके ब्रेन को और ब्रेन के जो कफ सेंटर्स होते हैं वो कफ को आपकी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस करते हैं। कि जो हम तीन एलिमेंट्स की बात करते हैं हमारी बॉडी के अंदर, कि एक होता है वात होता है, दूसरी हम बात करते हैं पित्त की, और तीसरा कफ। तो वात, पित्त और कफ ये तीनों प्रॉपर बैलेंस रहते हैं कि जब आपकी बॉडी नॉर्मल है, विदाउट एनी डिसीज कंडीशन है, आप प्रॉपर हेल्दी है, तो उस वक्त ये वात मतलब कि वायु, पित्त मतलब कि जो एसिड की हम बात करते हैं, और कफ मतलब कि जो म्यूकस होता है। तो जब तक वात, पित्त और कफ का बैलेंस होता है तब तक पर्सन कम्प्लीटली हेल्दी होता है। बट इन तीनों के बीच में जब इम्बैलेंस होता है और उसमें भी जब कफ का इम्बैलेंस होता है तो आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रिलेटेड डिसीज होते हैं। तो कफ को प्रोड्यूस करने के लिए जो टसल इम्पल्सिस जो है वो प्रोड्यूस होती है और वो ब्रेन के सेंटर्स को एक्टिवेट करते हैं कि वहाँ से जो कफ सेंटर्स है ब्रेन के वो कफ को प्रोड्यूस करती है और रिलीज करवाती है। तो ANTITUSSIVES DRUGS क्या करती है, ये इम्पल्सिस को रिड्यूस करवाने का काम करती है, जिससे कफ का जो प्रोडक्शन है वो होगा रिड्यूस। दूसरे वर्ड में समझे तो They aim to control rather than eliminate the cough. इनका एंटीटसिव्स का मेन बेसिक फंक्शन ये है कि इनका काम है कंट्रोल करना rather than eliminate the cough. मतलब कि एंटीटसिव टसल इम्पल्सेस जो है उनको धीरे धीरे रिड्यूस करके कफ का जो प्रोडक्शन होता है उसको ही कम करने का काम करती है ये ANTITUSSIVES DRUGS. जैसे कि आप जितने भी अलग-अलग कफ सिरप्स यूज़ करते हैं एंटीटसिव्स, तो वो क्या करेंगे, कफ को का जो प्रोडक्शन है वो कम करवाएगी। And antitussive should be use only for dry non productive cough और if cough is unduly tearing, disturb the sleep और is hazardous like hernia, piles, cardiac disease और ऑक्यूलर सर्जरी की जिनको। तो ये स्लाइड के अंदर एंटीटसिव्स का एक बेसिक फंक्शन छुपा है कि जो यहाँ पे आप ध्यान रखिए कि should be use, antitussive should be use only for dry non productive cough. मतलब कि एंटीटसिव्स ऐसे क्लास के मेडिसिन हम कह सकते हैं कि जो यूजुअली हम ड्राई कफ, ड्राई कफ की जो सूखी खांसी जो हम कहते हैं उसकी ट्रीटमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब किए जाते हैं कि जिसके कारण आगे जाके कोई पेशेंट को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस वगैरह ना हो। और अगर वेट कफ के अंदर भी ये प्रिस्क्राइब किए जाते तो क्या कर सकता है कि डिस्टर्ब कर सकता है आपकी स्लीप को, हजार्डियस हो सकता है और उसके कॉम्प्लिकेशंस के तौर पे या फिर साइड इफेक्ट के तौर पे hernia, piles, cardiac disease, ocular surgery जैसे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो these are the drugs that act in the central nervous system to raise the threshold of cough center और act peripherally in the respiratory tract to reduce the tussle impulses or both of these actions, and usually they are used, should be used only for non-productive dry cough. तो ये है उनका मेन मैकेनिज्म भी आप कह सकते हैं या फिर उनका बेसिक यूज। तो COUGH CENTRE SUPPRESSANTS के तौर पे कौन से एंटीटसिव्स है, तो ओपियोइड कि जो ओपियोइड्स क्लास के जो मेडिकेशंस है और ओपियोइड यूज़ होते हैं एज ए एंटीटसिव, ये आपके लिए MCQ का पॉइंट भी बन सकता है।
तो कोडिन आ सकता है उसके अंदर, फॉलकोडिन है एंड इथाइल मॉर्फिन। तो यहाँ पे देख सकते आप कि फॉलकोडिन का लिंक्टस अवेलेबल होता है। उसके अलावा कोडिन फॉस्फेट का कफ सिरप आप देख सकते हैं एंड कोडिन फॉस्फेट का यहाँ पे भी कफ सिरप दे सकते हैं कि जो एलर्जी के कारण समझे कि आपको कफ एंड कोल्ड की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है, उसके कारण आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन है, तो उस वक्त ये कोडिन वाला फॉलकोडिन या फिर इथाइल मॉर्फिन वाले कफ सिरप्स वगैरह एज वेल एज लिंटसिस इफेक्टिव साबित होते कि जो कफ सेंटर्स को सप्रेस करके अपने फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। फिर दूसरे ऐसे कि जो नॉन ओपियोइड है एज ए एंटीटसिव, तो उसके अंदर नॉस्केपिन है, तो यहाँ पे आप नॉस्केपिन के टैबलेट देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान, कि यहाँ पे देखो उसका यूज़ भी लिखा है कि ड्राई कफ, कि अभी जो हमने देखा स्लाइड के अंदर कि एंटीटसिव्स जो है वो ड्राई प्रोडक्टिव कफ के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है। तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान जो कफ सिरप है तो यहाँ पे उसका यूज़ भी लिखा है कि for the relief of the dry cough. तो ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए सबसे ज़्यादा ANTITUSSIVES मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। दूसरा है क्लोफेडायनॉल है, तो यहाँ पे आप उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस अलग-अलग देख सकते हैं कि जिसके अंदर मेन एक कॉमन इंग्रेडिएंट रहता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। फिर एंटीहिस्टामाइंस की जो एंटीटसिव्स के तौर पे काम करते तो वो है क्लोरफेनिरामाइन है, डाइफिनहाइड्रामाइन है एंड प्रोमेथाजिन। तो आप यहाँ पे क्लोरफेनिरामाइन मैलेट ये कफ सिरप के अंदर देख सकते हैं कि जो एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे भी काम करती है और साथों साथ क्लोरफेनिरामाइन, डाइफिनहाइड्रामाइंस एंड प्रोमेथाजिन जैसे एंटीहिस्टामाइंस होने के कारण वो एंटीटसिव्स के तौर पे भी काम करता है। फिर है एडजुवांट एंटीटसिव्स। तो एडजुवांट एंटीटसिव्स के तौर पे हम देखें तो ब्रोंकोडायलेटर भी काम करते हैं, जिसके अंदर साल्ब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालिन। तो ये दोनों ब्रोंकोडायलेटर्स में से जो एंटीटसिव का काम करते हैं तो वो है साल्ब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटालिन के। साल्ब्यूटामॉल एंड एम्ब्रोक्सोल का ये सिरप आप देख सकते हैं। तो ब्रोंकोडायलेटर के तौर पे ये काम करती है और एडजुवांट एंटीटसिव्स के तौर पे ये मेडिकेशंस अपने फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं।
तो उनकी मैकेनिज्म एंड वर्किंग हम समझे तो ये मेडिकेशंस क्या करती है, सप्रेस करती है आपके कफ सेंटर्स को, इनहिबिट करती है प्रोडक्शन ऑफ ए कफ। जैसे कि डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है तो वो एनएमडीए रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के तौर पे काम करता है एंड एंटीहिस्टामाइंस रिड्यूस करते हैं mucus secretions by anticholinergic action in your body. तो ये डायग्राम के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कफ सेंटर की जो ब्रेन के अंदर आए हुए हैं, तो ब्रेन से जो कफ सेंटर्स की और जो ये जो इम्पल्सिस जाते हैं तो ये इम्पल्सिस की जो वेगस नर्व के थ्रू पहुँचते हैं तो ये टसल इम्पल्सिस को ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। और उसमें जो ये डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है तो वो एनएमडीए रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के तौर पे काम करता है। एंटीहिस्टामाइन की जो म्यूकस सिक्रेशंस को कम करती है, रिड्यूस करवाती है बाय their anticholinergic action. तो इस तरह से ये हमारी जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है कि जो कि वहाँ पे मेन कफ सेंटर्स वगैरह है और वहाँ से इम्पल्सेस लाने के लिए जो वेगस नर्व है, सुपीरियर लैरिंगियल नर्व की जो ब्रांच है वेगस नर्व की, तो वहाँ से जो इम्पल्सेस रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से लंग्स की ओर पहुँचती है और वो कफ को प्रोड्यूस करने का कि जो टसल इम्पल्सिस कफ का सिक्रेशन करवाने का, म्यूकस का सिक्रेशन करवाने का काम करते। तो जब ये सेंटर ही इनहिबिट हो जाते हैं, इम्पल्सिस पहुंचना धीरे धीरे कम होते हैं, तो आपके बॉडी के अंदर जो कफ का जो प्रोडक्शन होता है वो धीरे धीरे कम होता है। तो ANTITUSSIVES कौन ना ले, तो जिनकी ओवर एक्टिव थायराइड ग्लैंड है उनको यूज़ नहीं करनी चाहिए, मतलब कि डू नॉट यूज़. ऐसे पेशेंट्स को यूज़ नहीं करने की जिनकी थायराइड ग्लैंड ओवर एक्टिव है, जिनको डायबिटीज़ है, क्लोज एंगल ग्लूकोमा है, जिनका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता हो, significantly uncontrolled high blood pressure है, severe disease of arteries of heart and जिनका प्रोस्टेट एनलार्ज है, तो ऐसा पेशेंट गलती से भी ANTITUSSIVES DRUGS को यूज़ ना करें। इनके साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो साइड इफ़ेक्ट के तौर पे ड्रॉसीनेस जैसा फील हो सकता है, फटीग भी होता है, डिजीनेस जैसा प्रोड्यूस होता है कि थकान के कारण ये मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट के तौर पे आपको थकान हो सकती है और उसके कारण जो भी पेशेंट है उसको डिजीनेस, ड्रॉसीनेस जैसा फील होता है, हेडेक होता है, फिर आगे जाके blur vision, upset stomach, nausea, vomiting, constipation and dry mouth, nose and throat. कि अगर आप समझो कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान के कफ सिरप लेते तो आपको ड्राई माउथ जैसा फील होगा और आपको ऐसा फील होगा कि आप बार-बार पानी पिए, पानी पीने की आपके काफ़ी इच्छा होगी बिकॉज आपको ऐसा फील होगा कि आपका माउथ जो है वो ड्राई हो रहा है, नज़ल कैविटी ड्राई हो रही लगती है, या फिर आपके थ्रॉट के अंदर आप ड्राइनेस वगैरह फील करते थे, जिसके कारण आपको पानी पीना पड़ता है बार-बार कि जब आप ऐसे एंटीटसिव्स मेडिकेशंस लेते हैं। तो ये है उनके साइड इफ़ेक्ट्स। तो ये था हमारा special lecture about the antitussive drugs. So thank you for attending. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है nine four two six one eight zero eight three six. Access कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. Good luck and all the best.